Hey guys, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? मैं हूं Gunjan और आज हम बनाएंगे बहुत ही यम्मी डिलीशियस chocolate cupcake, वो भी बहुत ही कम सामान से, जो कि हमारे घर में ही मिल जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की अपनी रेसिपी chocolate cupcake. इस इसके लिए मैंने यहाँ लिया है पार्ले के happy happy choco chip cookies. चाहे तो कोई और भी ले सकते हैं, जैसे ओरियो हुआ, बारबन हुआ। तो मैंने यहाँ पे ये एक पैकेट लिया है जो कि हंड्रेड ग्राम का है। मैंने ये सभी कुकीज़ को एक मिक्सर ग्राइंडर में डाल लिया है। हम इसको छोटे-छोटे पार्ट में कट करके ही डालेंगे। हम इसका एक अच्छे से कॉरसली पाउडर बना लेंगे। ये सारा पाउडर मैंने एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। दूध को मैं इस विस्कर की हेल्प से मिक्स करूँगी। आप चाहें तो स्पून और फोक की हेल्प से भी कर सकते हैं, बट विस्कर से बहुत ही आसानी से हो जाता है। दूध को हम थोड़ा-थोड़ा करके ही ऐड करेंगे, क्योंकि आप सारा दूध अगर इकट्ठा डाल दोगे तो आपको पता नहीं चलेगा और बैटर पतला हो जाएगा, जिससे हमारे cupcake अच्छे नहीं बनेंगे। तो हम थोड़ा-थोड़ा करके दूध ऐड करते जाएंगे और अपना मिक्स तैयार करते जाएंगे। हमें बैटर की कंसिस्टेंसी बिल्कुल रिबन कंसिस्टेंसी रखनी है। देखिए इस टाइप की। ना ही हमारा बैटर ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए, तभी हमारे cupcake अच्छे बनेंगे। ये देखिए, सिर्फ ऐसी कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। मैंने यहाँ पे एक कटोरी दूध लिया था, उसमें से हमारा इतना दूध बच गया है। इस स्टेज पे हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच baking powder, उस पे हम डालेंगे थोड़ा सा दूध, और दूध डालने के बाद हमें इसको एक ही साइड चलाते जाना है। गाइस, एक ही साइड चलाना है, दूसरी साइड मत चलाइएगा। तो देखिए हमारा बैटर बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। अब हम इसे डालेंगे हमारे मोल्ड में। ये मैंने सिलिकॉन के cupcake मोल्ड लिए हैं। वैसे तो इसे ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं होती है, बट मैंने सोचा यार रिस्क क्यों लेना है, हम इसको ग्रीस कर ही लेते हैं ताकि ये कहीं से भी चिपके ना। तो मैंने इसे बटर लगाकर इसको अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे अपना बैटर। हमें ये जो बैटर है ये तीन चौथाई ही डालना है, यानी कि हमें इसको पौना ही भरना है, पूरा नहीं भरना है, ताकि जब ये बेक हों तो इसको फूलने के लिए भी जगह मिले। तो इसी तरीके से हम अपने सारे जो मोल्ड हैं उनमें हम अपना बैटर डाल के इनको भर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे चोको चिप। ये मैंने choco chips घर पे ही बनाए थे, इसकी भी रेसिपी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी।
अब हम इसको थोड़ा सा टैप कर देंगे ताकि इसके अंदर जितने भी एयर बबल्स हैं वो सारे रिमूव हो जाएं और हमारा केक जो है अच्छे से बेक हो सके। मैंने इसको डाल दिया है अवन में बेक होने के लिए। ये मैंने 180 डिग्री टेम्परेचर पर प्री हीट कर लिया था। मैंने इसको 15 मिनट के लिए बेक होने छोड़ दिया है। जितनी देर हमारा केक बेक हो रहे हैं तब तक हम अपनी whipping cream बनाते हैं। ये मैंने whipping cream पाउडर लिया है, ये मैंने अमेज़न से मंगवाया था। ये 150 ग्राम का ईच पैकेट आता है। अब हम इसको, मैंने यहाँ पे दो या तीन चम्मच व्हिप के लिए हैं। जितनी हमने क्रीम का पाउडर लिया है उतना ही हमें दूध या पानी लेना है। मैंने यहाँ पे दूध लिया है, आप चाहें तो यहाँ पे पानी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। फिर मैं इसको विस्कर की हेल्प से विस्क कर लूँगी। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर है तो आप उससे भी कर सकते हैं। गाइस, इस मौसम में मैंने इस बॉल को और विस्कर को दोनों को 15 मिनट के लिए फ्रिज में रखा था और मेरा दूध भी एकदम चिल्ड था। तो आप भी इस बात का ध्यान रखिएगा कि सब चीज़ चिल्ड होगी तभी हमारी whipping cream अच्छी बन पाएगी। देखिए, अब मुझे पाँच से छः मिनट हो गए थे इसको चलाते हुए और हमारी whipping cream बनकर बिल्कुल तैयार है। ये देखिए, ऐसे इसके पीक्स बन जाने चाहिए। इसी स्टेज पे हमें पता चलता है कि हमारी whipping cream बनकर बिल्कुल तैयार है। ये देखिए, अगर मैं इस बाउल को उल्टा भी कर रही हूँ ना तो भी ये गिर नहीं रही है। तो इसका मतलब है कि हमारी व्हिप्ड क्रीम बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम डालेंगे इसमें दो चम्मच powdered sugar. वैसे तो इसमें शुगर डालने की ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि ये पहले से ही मीठी है, बट मैं इसमें डालूंगी cocoa powder जो कि अनस्वीटन है, तो इसी वजह से मुझे इसमें powdered sugar ऐड करनी पड़ी। मैं एक चम्मच भर के इसमें cocoa powder डाल रही हूँ। अगर आपको कम चॉकलेटी फ्लेवर पसंद है तो आप अपने हिसाब से इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, वो बिल्कुल आप पर डिपेंड है। अब हम इस cocoa powder को अपनी क्रीम में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, हमारी क्रीम एकदम तैयार हो चुकी है। मैं इसे 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख दूंगी सेट होने के लिए। अब हम इस क्रीम को एक पाइपिंग बैग में भर लेंगे ताकि हम cupcake की डेकोरेशन कर सकें। अगर आपके पास ये पाइपिंग बैग नहीं है तो आप एक सिंपल कोई भी प्लास्टिक की थैली लेके उसका कोन बना के उसमें ये क्रीम डाल के अपने केक सजा सकते हैं। और अगर आपको ये पाइपिंग बैग और ये नोजल लेने हैं तो ये मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं, आप वहाँ से भी परचेज़ कर सकते हैं। ये देखिए, हमारे cupcake बनकर बिल्कुल तैयार हैं। मैं इसमें एक टूथपिक डाल के देखूंगी।
ये देखिए, ये बिल्कुल क्लीन बाहर आई है तो इसका मतलब है हमारे cupcake बिल्कुल तैयार हैं। मैंने इनको ठंडा होने के लिए रख दिया था, अब हम इसको डीमोल्ड करेंगे। ये देखिए कितनी आसानी से ये डीमोल्ड हो रहे हैं। देखिए गाइस कितनी अच्छे लग रहे हैं ये, सच में बहुत अच्छे बने हैं और स्पॉन्जी भी हैं। तो इसी तरीके से हम अपने सारे cupcake को डीमोल्ड कर लेंगे। बारी आती है इस पे डेकोरेशन की। ये मेरा सबसे फेवरेट पार्ट है, मुझे ये करने में बहुत मज़ा आता है। देखिए हम अपने सारे जो cupcakes हैं उनकी इसी तरीके से डेकोरेशन कर लेंगे। आप चाहें तो कोई भी अपने तरीके से भी कर सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे। अब मैं इस पे डालूंगी choco chips, जो कि थोड़ा दिखने में और सुंदर लगे। तो गाइज़ ये हमारे जो क्यूटू से छोटे-छोटे से cupcake हैं ये बनकर बिल्कुल तैयार हैं। तो आपको ये cupcake कैसे लगे मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो plz like कर दीजिएगा, share कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ जिनको भी आपको ये बनाकर खिलाने चाहिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली वीडियो में मिलते हैं। Till then bye bye, take care.